रोटियां तो आपने बहुत खाया होगा जनाब, लेकिन क्या आपको पता है गेहूं की बनी जो रोटियां आप खाते हैं वो आटा तैयार कैसे होता है? आपको नहीं पता तो चलिए बताते हैं। इसके लिए आपको चलना होगा अराध्या flour mill. पर हम आपको दिखाएंगे आटा तैयार कैसे होता है। इस बड़े वाले आटा चक्की मिल के मालिक से मिलकर कुछ बातें भी करेंगे, साथ ही आपको बताएंगे इस बिजनेस में कमाई कितनी की जा सकती है। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं गेहूं से आटा तैयार कैसे होता है। खेतों में तैयार गेहूं को सबसे पहले सीमेंट के बने एक बड़े से गड्ढे में डाल दिया जाता है। फिर मशीन उस गेहूं को खींचकर ऊपर ले जाता है। उसके बाद गेहूं में पड़े कंकड़ पत्थर को निकालने के लिए एक बड़े से चालने के ऊपर गेहूं गिराया जाता है। गेहूं में मिले कंकड़ पत्थर और कचरे की सफाई के बाद गेहूं ऊपर लिफ्ट द्वारा धुलाई के लिए फिर से भेज दिया जाता है। धुलाई होने के बाद ड्रायर मशीन द्वारा गेहूं को सुखाया जाता है। जब ड्रायर मशीन द्वारा गेहूं पूरी तरह से सूख जाता है तो पिसाई के लिए उसे चक्की में डाला जाता है और चक्की से निकलकर आटा फिर फ्रेशर टैंक में चला जाता है। फ्रेशर टैंक में आटा जाने के बाद आटे में पड़े चोकर बिल्कुल अलग हो जाता है और इस तरह से तैयार आटे को बोरे में भर लिया जाता है और पैकिंग करके मार्केट भेज दिया जाता है। फिर भाई साहब वो आटा आपके घरों तक पहुंचती है जिसकी हम लोग नरम नरम रोटियां खाते हैं। घबराने की कोई बात नहीं है, ये सारा काम ऑटोमेटिक मशीनों द्वारा होती है। इसमें मैन पावर केवल आटे को भरने के लिए काम करते हैं, गेहूं को डालने के लिए काम करते हैं। बाकी धुलाई से लेकर पिसाई का सारा काम ऑटोमेटिक मशीनों के द्वारा होती है। और इस बिजनेस से जुड़े खर्च और कमाई के बारे में अगर आपको जाननी है तो चलिए आपको मिलवाते हैं इस मिल के मालिक से।
सबसे पहले हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप अपना नाम बताइए।
जी, आपका भी स्वागत है। मेरा उमेश कुमार नाम है, <clears throat> यादव नाम है।
अच्छा,
मैं
कितने दिनों से इस फैक्ट्री को आप चला रहे हैं?
करीब हो गया है एक साल अठारह अठारह उन्नीस महीना।
तो एक बार में कितनी गेहूं इसमें डल जाता है?
पचास क्विंटल।
ये मशीन की कैपेसिटी कितना है, घंटे में कितना निकाल सकता है?
ये तो अभी दो चक्की है तो घंटे में पाँच क्विंटल निकालता है, चार चक्की रहता तो दस क्विंटल निकालता है घंटा में।
अच्छा, और ये सारा बिजली से चलता है, तो बिजली कितनी खपत करते हैं महीने का?
जी। महीने का बिजली जैसे कि बारह सौ तेरह सौ यूनिट आता है।
अच्छा, तो आप ये सेटअप लगाए हैं गांव में, क्या सोच के?
जी जी।
कहीं आपको डर नहीं लगा कि गांव में लगा रहे हैं, फैक्ट बाजार में ज़्यादा डिमांड है इस बिजनेस का?
ये तो आटा का कहीं भी डिमांड है, कहीं लगा देंगे, कहीं चलेगा।
और इससे पहले भी तो बड़ी बड़ी कंपनियां मार्केट में अवेलेबल है, तो आप आटा का Marketing किस तरह से करने के लिए सोचे और आपको डर कैसे नहीं लगा कि हमारा आटा सेल होगा या नहीं होगा?
जी। बहुत पहले से हम बिजनेस में जुड़े हुए हैं, इसलिए हम कहीं लगा देते हैं, लगा कर चलाते हैं और भी हमारा चलता है।
इससे पहले भी आप बिजनेस में थे क्या?
जी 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 हम पंचानवे से हम बिजनेस में हैं।
कौन सा बिजनेस पहले कर रहे थे? अच्छा, उन्नीस सौ पंचानवे से।
जी।
पहले कौन सा बिजनेस में थे आप?
पहले अभी भी है वो हमारा चिवड़ा मिल, राइस मिल, आटा चक्की और ये तेल मिल है सब वगैरह।
अच्छा, तो पहले बिजनेस कर रहे थे, अभी एक साल से इस बिजनेस में है।
जी जी।
इस बिजनेस में कंप्लीट लागत कितनी आ जाती है?
इसमें लागत खर्च आपको लगेगा, इसमें पैंतीस लाख रुपये लगा है।
पैंतीस लाख कंप्लीट सेटअप में।
जी जी।
पैंतीस लाख में क्या क्या आएगा?
पैंतीस लाख में यही सब जितना लगा है, पूरा मशीन उशीन सेटअप वेटअप जितना है, जो उतना हम बनवाए हैं,
मतलब मशीन आएगा ये सब।
अच्छा,
ये टंकी उंकी बनवाया है, जो जितना फाउंडेशन हुआ है, लेबर खर्च, मजदूरी खर्च, टोटल खर्च इसमें पैंतीस लाख।
टोटल पैंतीस लाख।
जी।
इसके लिए ज़मीन कितनी ज़रूरत पड़ती है इस काम के लिए?
डेढ़ कट्ठा।
डेढ़ कट्ठा।
जी।
मैन पावर कितना चाहिए आपको? कितने लेबर्स लगते हैं पर दिन?
चार चार लेबर।
चार लेबर, आठ घंटा ड्यूटी।
जी जी।
अच्छा, तो यहाँ देख सकते हैं कि हमारा जो आटा मिल चक्की का है, इस तरह से सब चीज़ें आपने देखा कि किस तरह से काम करता है। आप मिल में काम करते हैं क्या?
जी।
अच्छा, कितना घंटे कब से काम कर रहे हैं मिल में आप?
हम तो यहाँ पर अभी एक महीना चार दिन हुआ है।
अच्छा, सैलरी दे रहे हैं सर सही से कि नहीं?
हाँ, सैलरी तो
सैलरी में आना करना नहीं करते हैं ना?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है।
अच्छा, कोई दिक्कत नहीं है। और आपका क्या नाम हुआ भैया?
राहुल कुमार यादव।
अच्छा, राहुल, आप भी मिल को चलाते हैं?
जी। जी।
अच्छा
इसका देख रेख हम ही करते हैं।
अच्छा, देख रेख करते हैं। जो आप अंकल को देख रहे थे, ये राहुल के पिताजी हुए और ये राहुल भाई हैं जो कि अभी से ही बिजनेस में उतर चुके हैं।
जी। जी।
और क्या करते हैं राहुल भाई?
अभी तो इंटर का एग्जाम हुआ था अभी।
अच्छा, पढ़ाई भी साथ में चल रहा है और बिजनेस भी चल रहा है।
जी जी जी। मतलब हमें मतलब हम तो बचपन से ही ज़्यादा हमको बिजनेस ही पसंद है, अच्छा लगता है हमको बिजनेस करना।
आगे क्या विचार है? तो आगे लाइफ में क्या बिजनेसमैन ही बनना चाहते हैं या जॉब में जाना चाहते हैं?
जी, हम बिजनेसमैन बिजनेसमैन बनना चाहते हैं।
अच्छा, चलिए, ये इनका भी शानदार विचार है बिजनेस करने के लिए। और यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो आटा तैयार है वो बिल्कुल रेडी है और बहुत कम जगहों में करीब डेढ़ से दो कट्ठा में ये बन जाता है। और सामने यहाँ पर देख सकते हैं जो तैयार किया हुआ आटा है वो जा रहा है। इस में कितना केजी आटा है एक बोरे में?
सत्तर के जी पचहत्तर के जी है।
अच्छा, सत्तर केजी पचहत्तर केजी का एक प्राइस है।
जी
अच्छा, और एक चीज़ और जानना चाहेंगे कि जो आटा पिसाई कर रहे हैं वो केवल बाहर आटा भेजते हैं कि लोकल लोगों को भी पिसाई कर देते हैं?
जी। लोकल लोगों को हम यहाँ से जैसे गेहूँ लोग लेकर के आता है, उसको हम चेंज कर देते हैं।
हाँ,
दस के जी लोग गेहूँ लेकर के आया, पाँच के जी आया, दो के जी भी आया, जितना लेकर के आएगा वो हम चेंज कर देंगे।
अच्छा,
दो रुपया के जी पिसाई लेते हैं।
दस केजी आटा दिया, दस केजी गेहूं।
बीस, हाँ हाँ, दस के जी गेहूँ लाया हम, साढ़े नौ के जी आटा दिए और बीस रुपये पिसाई लिए।
हाँ हाँ, अच्छा, दो रुपये केजी पिसाई।
जी।
अच्छा, यानी कि गांव वाले लोगों को भी आप काफ़ी सुविधा दे रहे हैं इससे, मतलब तुरंत आओ तुरंत आटा ले जाओ, वो भी एकदम बिल्कुल फ्रेश।
जी जी जी, बस समय एकदम आइए और जाइए, कोई दिक्कत ना है।
आपकी कंपनी किस नाम से है?
अराध्या flour mill.
अच्छा, आराध्या flour mill.
जी,
अरे तो थोड़ा बताइए नए लोगों के बारे में जो बिजनेस में आना चाहते हैं उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
बहुत बढ़िया बिजनेस है। बिजनेस लगा करके बिजनेस मेहनत करना पड़ेगा।
अच्छा,
पूंजी लगाइएगा तो कुछ कमाइएगा, नहीं लगाइएगा नहीं कमाइएगा। इसमें है कि थोड़ा मेहनत ज़्यादा है, लेकिन बढ़िया है, बिजनेस अच्छा है, सालों भर चलने वाला बिजनेस है।
एक चीज़ हर इंसान जानना चाहता है कि पैंतीस से चालीस लाख रुपए इस बिजनेस में इन्वेस्ट करेंगे तो उसमें एगो एवरेज कमाई कितनी हो सकती है इस बिजनेस से?
जी, करीब करीब सब काट छाट करके सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपया महीने के।
आराम से कमा सकते हैं।
जी जी।